Redmi अपना phone बीना warranty के बेच रहा है क्या ये चीज लीगल भी है? यानि कोई smartphone brand इंडिया के अंदर smartphone बेच रहा है बीना warranty के? येस दोस्तों, मैं भी अभी फिलहाल कुछ टाइम पहले शॉक हो गया था लेगिन आप सभी को थोड़ा सा और शॉक करने के लिए आप स्क्रीन दिखा देता हूँ यहाँ पर हमने Redmi के official website खोली है जो आपको अभी आप स्क्रीन दिख जाएगी Redmi 9 smartphone 9000 रुपय में मिल रहा है product is on clearing stage warranty not available warranty available नहीं है यहाँ पर clearly mentioned है in fact ये भी चीज लिखी हुए है कि ये जो smartphone ने ये clearance में डाला गया यानि के clearance sale में डाला है यानि के smartphone को बस निकालना है अब जो कोई भी smartphone या फिर कोई भी चीज अगर निकालनी होती है तो वो obviously बहुत ही कम भाव के अंदर निकाली जाती है लेकिन आप लोग surprise हो जाओगे in fact शौक हो जाओगे कुछ लोग तो सर भी खुजलाने लग जाओगे ये चीज देखके कि इसका भाव तो clearance वाला भाव नहीं लगाया गया यानि just imagine किजिए इस smartphone ये लोग 9000 रुपए में बेच रहे है और 9000 रुपए के अंदर आपको क्या चीज मिल रहे है वो देखते हैं सबसे पहली चीज यहाँ पे आपको MediaTaker G35 processor बन जाता है 9000 रुपए के अंदर G35 processor ये smartphone brand प्रोवाइड कर रहा है चलिए आगे बढ़ते हैं यहाँ पे आपको Android 10 मिल जाता है Clear and Sale चल रही है Android 10 के साथ में 9000 रुपए मिल जाता है चलो आगे बढ़ते हैं चलो 13 Megapixel का Dual camera मिल जाता है इस price range के अंदर आपको अराम से 50 Megapixel का camera मिल ही जाएगा Obviously कुछ-कुछ phones के अंदर Type-C भी मिल जाएगा चलिए आगे बढ़ते हैं 5 Megapixel का selfie camera मिल जाता है Rear fingerprint sensor मिल जाता है ये जो smartphone है किसी भी एंगल से 9000 रुपए के अंदर clearance sale की category के अंदर आता ही नहीं है फिर भी I don't know किस हिसाब से clearance sale वर्ट डाल के इस smartphone को Redmi 9 को 9000 रुपए में बेचा जा रहा है और वो भी warranty के बिना वेल दोस्तों सबसे बड़ा question तो ये ही है क्या smartphone brands नया smartphone खुद की official website पे ही without warranty बेच सकते हैं क्या चीज legal भी है अपने friends से पूछ के नीचे comment जरूर कीजिएगा मुझे भी पता करना है और क्या ये smartphone 9000 के अंदर clearance sale की category के अंदर आता है आप अपना opinion मुझे नीचे comment में जरूर दीजिएगा ये वीडियो अपने friends से शेर करना मत भूलिएगा I hope ये वीडियो आपको informative तो definitely लगा होगा वीडियो को like करके हमें motivate भी कर सकते हो इसका वलोब बहुत मैनाद से आप सभी के लिए कुछ वीडियो बनाएं जाके check out का लीजे मिलता हूं next वीडियो में तब तक के लिए ताड़ा बाय बाय वाय वबेक शीनि आप